हिलो दोस्तों यह चेनलbook सरी Korea साथ mendekन दूस्तों यह चैनल स्रिफ आपके लिए यह दोस्तों यहाँ पर यूटमेंट की इंफ रहेंशन मिल जाईए दोस्तों हम YouTube की information आपको देते लेते हैं दोस्तों YouTube की कुछ भी information आपको चाहिए आप हमारे video section में से ले सकते हैं दोस्तों वीडियो को start करते हैं दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त कामरा आप देख रहे है टेकनिकल कामरा जी आज कुछ नया सीखते हैं देखें दोस्तों manual claim क्या होता है और content ID claim क्या होता है इस topic के बारे में आज गुफ्तों करेंगे दोस्तों देखें manual claim जो है दो बंदे है आपके पास ठीक है अब यह copyright owner जो है इसका material ठीक है copyrighted material इस copyright owner ने इस बंदे को जो है claim कर दिया बंदे गर्टेर्या है तो अब यह बंदे कर दीछ है यूटीयूब ने इतनी permission दे दी है यूटूब से ओलिक के पाटनर्शिक रहता है तीक है यह बहुत तो बड़े creators रहते हैं दोस्तों, music channel के, song channel के, comedy के, game के, तो इनका link देता है, तो YouTube से पर्मिशन है दोस्तों, इन लोग को, कि यह manual claim देते हैं, तीक है, manual यानि कि physically अपना video चेक करते हैं, दोस्तों, अगर इनके YouTube channel पर, किसके भी YouTube channel पर पाया गया, कि इनकी video है, दोस्तों, तो इनकी, दो direct claim कर सकते हैं, manual claim कर सकते हैं, तीक है, physically claim कर सकते, तो यह बन्दा क्या करता हैं, दोस्तों, दिर्ट YouTube से इस पर manual claim का option देता है, तीक है, strike तो नहीं होती है, claim हो जाता है, दोस्तों, अब यह बन्दे को क्या करना चाहिए, दोस्तों, जिसको claim मिल गया है, अब यह बंदे को क्या करना चाहिए दोस्तों यह बंदर तीन काम कर सकता है दोस्तों अगर क्लेम आने से कुछ भी termination नहीं होगा दोस्तों चैनल suspension भी नहीं होगा चैनल reject भी नहीं होगा इस बंदे को क्या करना है आगे जा सकता है दोस्तों वे वीडियो गए इसने उसको करके चुह अच्छी तरीके से पेस्ट करके फिर से वीडियो डाल सकता है, अगर इस बंदे को पता है कि वीडियो बिना पटा है कि वीडियो तो ये तीन चीदा बुम कर कर सकता है और दोस्तों यह रिप्लेस और रिमूफ भी कर सकता है अब रिप्लेस कैसा करेगा देखिए सॉंग को रिमूफ कर सकता है अगर कोई music है या song है उसको रिमूफ कर सकता है या कोई वीडियो में जो है कुछ information आ गई उसको भी रिमूफ कर सकता है एडिट करके ठीक है यह YouTube इसक समझाया था आपको content ID claim यह होता है दोस्तों अगर यह बंदे की वीडियो आपने इसके चैनल पर से YouTube के अप्लोड़ेट वीडियो में से अगर आपने content को निकाल लिया वहां से तीक है download करके अपने YouTube चैनल पर दाल लिया तो ओल्रड़ेट जो है YouTube एक सिस्टम में यूटब यूटब करेंगे तो YouTube आपको वहीं पर पकड़ लेगा दोस्तों और वहीं पर आपको email के जरीए और वीडियो पर आपको content ID क्लेम आ जाएगा जी हां दोस्तों यह होता है content ID क्लेम अब content ID क्लेम से आपको करना क्या है देखिए अगर आपकी वीडियो में कोई भी हिस्से में कोई भी पार्ट में अगर content ID है किसी का आपने यूज किया है content तो आपको इसको trim करना है करना है और अच्छी तरीके से फिर से रिएपलोड करना है यह आप कर सकते है content ID से आपके चैनल monetization पे भी बड़ा effect पड़ता है जी हां दोस्तों monetization live stream पे भी effect पड़ता है तो आप वीडियो जो है इसको private में भी कर सकते है या trim करके cut करके जो है फिर से upload कर सकते है तो content ID से भ आपको समझ में आ गया है दोस्तों कुछ भी information अगर आपको यह वीडियो से related पूछना है कुछ अगर आपको समझ में नहीं आया दोस्तों तो आप comment में जरूर मेंशन करिए उसकी पूरी कोशिश करणगा दोस्तों help करने की आज कि इस वीडियो में इतना ही दोस्तों वीड